नमस्कार, ट्रेंडिंग स्टॉक्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं संदीप ग्रोवर और शेयर का नाम है सुजलॉन, जो कि आज ट्रेंडिंग है, बजिंग है और इनफैक्ट सर्किट हिट करता हुआ नजर आ रहा है और दोबारा इसमें खरीदारी लौटती हुई नजर आ रही है। जो दोबारा सर्किट लगने शुरू हुए हैं या खरीदारी लौटती हुई नजर आई है, उसमें करना क्या है, क्या फ्रेश खरीदारी कर सकते हैं या फिर मुनाफा वसूली करनी है, चलिए इस बात का जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं। सुजलॉन चूंकि आज ट्रेंडिंग शेयर है तो आज इसमें हमने देखा है कि फिर से जो दो दिन की गिरावट हुई थी उसके बाद खरीदारी लौटती हुई नजर आई है और दो दिन से आप देखिए लगातार इसमें ऊपरी सर्किट लगते हुए दिखे हैं। आज दिन के दौरान शेयर ने तिहत्तर रुपये पाँच पैसे, ये पाँच परसेंट का Upper Circuit लेवल है जो कि इसने छुआ है और इनफैक्ट जो दो दिन पहले लो बनाया था पैंसठ रुपये साठ पैसे का, वहां से अगर आप देखेंगे तो शेयर में हमने देखा है कि साढ़े ग्यारह परसेंट के आसपास का जो उछाल है वो देखने को मिल चुका है। शेयर साढ़े चौदह साल की नई ऊंचाई पर पहुंचता हुआ दिखा है। इससे पहले हमने देखा था कि फरवरी 2010 में इस शेयर ने जो तिहत्तर का लेवल है वो पार किया था और आज फिर से वो लेवल पार होते हुए देखे हैं तो साढ़े चौदह साल की ऊंचाई पर यह शेयर पहुंचता हुआ नजर आ भी रहा है। इस साल आप देखेंगे तो करीब नब्बे परसेंट और एक साल में आप देखेंगे तो शेयर ऑलमोस्ट चार गुना हो चुका है। दो सौ नब्बे परसेंट के आसपास के रिटर्न स्टॉक डिलीवर कर चुका है। तो ज़बरदस्त रिटर्न स्टॉक में देखने को मिले हैं, लेकिन जो आ, हाल फिलहाल की तेज़ी आई थी उसके बाद शेयर दो दिन के लिए थमता हुआ दिखा था। वो दो दिन की जो थकावट थी वो अब खरीदारी में या तो फिर से आ, मजबूती में बदलती हुई नजर आ रही है। वजह क्या है, कारण क्या है? उस समय जब हमने तीस जुलाई को ये शेयर कवर किया था उस समय तो इस कंपनी के नतीजे आए थे, नतीजे ताबड़तोड़ थे, तीन गुना से ज़्यादा इनका मुनाफा बढ़ता हुआ दिखा था, जिस वजह से शेयर में हमने देखा था एक्शन बनता हुआ दिखा था। आज जो तेजी की वजह है वो है एक एक्विजिशन। इस कंपनी ने एक अधिग्रहण किया है। रेनोम एनर्जी सर्विसेज नाम की एक कंपनी है जिसका छिहत्तर परसेंट हिस्सा 660 करोड़ रुपए में खरीदा जाएगा, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि शेयर में एक्शन दिखता हुआ नजर आ रहा है। ये जो हिस्सेदारी खरीदी जाएगी रेनोम एनर्जी में वो संजय गोडावत ग्रुप यानी कि एसजीजी से ये हिस्सेदारी खरीदी जाएगी। और आपको बता दें कि ये जो कंपनी खरीदी जा रही है रेनोम एनर्जी, ये देश की सबसे बड़ी multi brand operations and maintenance यानी कि M B O M S services company है। और इस कंपनी में अगर आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छी कंपनी है ये। इस तरह से आप समझ सकते हैं कि इसकी सत्रह सौ बयासी मेगावाट की विंड, एक सौ अड़तालीस मेगावाट की सोलर और पाँच सौ बहत्तर मेगावाट की balance of payment, balance of plant services जो होती है उसकी क्षमता है इस कंपनी की। और इनफैक्ट आप देखिए ये जो कंपनी है ये सात राज्यों में ऑपरेट करती है और इसके चौदह ऐसी कंपनियां हैं, चौदह ऐसे मैन्युफैक्चरर्स हैं जिनकी ये जो एसेट्स हैं वो मेंटेन करती है। और ये जो सौदा है ये दो चरणों में पूरा होता हुआ नजर आएगा। एक पहला जो फेज़ है उसमें इक्यावन परसेंट हिस्सेदारी खरीदी जाएगी, चार सौ करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। और दूसरा फेज़ में आप देखेंगे तो पच्चीस परसेंट जो बाकी बचा हिस्सा है वो अगले अट्ठारह महीने में पूरा किया जाएगा और उसके ऊपर दो सौ साठ करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। इस अधिग्रहण के बाद इस कंपनी के जो सीईओ हैं जेपी चलसानी साहब, उन्होंने एक बयान भी दिया है। उन्होंने कहा है कि हम इसे इंडिपेंडेंट एंटिटी के तौर पर चलाएंगे, यानी कि रेनोम एनर्जी का इस कंपनी में मर्जर नहीं होगा, यानी कि सुजलॉन का पार्ट नहीं बनेगी, इंडिपेंडेंट एंटिटी के तौर पे ये कंपनी कारोबार करती हुई नजर आएगी। और इस कंपनी के सुजलॉन ग्रुप में आने से इनफैक्ट सुजलॉन का जो कारोबार है उसको फाइनेंशियल स्टेबिलिटी और ज़्यादा मिलती हुई नजर आएगी, उसकी जो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है वो और ज़्यादा बढ़ती हुई नजर आ सकती है। अब ब्रोकर्स का जो टेक है वो भी आपको बताते हैं कि ब्रोकर्स क्या कह रहे हैं इस अधिग्रहण को लेकर। ब्रोकर्स का मानना है कि ये जो अधिग्रहण किया जा रहा है कंपनी की ओर से वो पॉजिटिव है। इनफैक्ट मॉर्गन स्टैनली ने अपनी जो ओवरवेट की रेटिंग है उसे बरकरार रखा है और तिहत्तर रुपये चालीस पैसे का टारगेट दिया है। ऑलमोस्ट टारगेट वो हिट होता हुआ नजर आया भी है क्योंकि आज का जो हाई है वो तिहत्तर रुपये पाँच पैसे का है। मॉर्गन स्टैनली का ऐसा मानना है कि ये जो अधिग्रहण किया गया है कंपनी की ओर से, ये कंपनी की ओर से एक स्ट्रेटेजिक कदम है जो कि आगे चलते हुए कंपनी को फायदा होता हुआ दिखेगा। और जेएम फाइनेंशियल ने भी इस कंपनी के ऊपर अपनी जो बाय की रेटिंग है उसे अभी भी बरकरार रखा है, खरीदारी की राय अभी भी बरकरार रखी है। उनका ये कहना है कि सुजलॉन को छोड़कर जो बत्तीस गीगावाट की ये जो O M S services market है, पूरी ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस सर्विसेज का जो पूरा मार्केट है बत्तीस हज़ार मेगावाट का, उसको कैप्चर करने में इस अधिग्रहण के जरिए कंपनी को काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती हुई नजर आएगी, क्योंकि इस कंपनी के पास खुद के एसेट्स भी है और बाकी कंपनियों के जो एसेट्स हैं उनको ये कंपनी मेंटेन भी करती है। तो एक नया बिजनेस एवेन्यू कंपनी के लिए खुलता हुआ दिखेगा और जो ओएमएस मार्केट है वहां पे भी पकड़ मजबूत करने में सुजलॉन को मदद मिलती हुई नजर आएगी। अब इसमें करना क्या है, जो दो दिन से सर्किट लग रहे हैं, क्या ये जो सर्किट लग रहे हैं ये खरीदारी करने का मौका है या फिर इसमें मुनाफा वसूली करनी चाहिए जो होल्ड कर रहे हैं? क्योंकि हमने तीस जुलाई को भी इसको कवर किया था तो हमने लक्ष्मीश्री इन्वेस्टमेंट एंड सिक्योरिटीज़ के head of research Anshul Jain ji से बातचीत करी थी। उस समय उन्होंने कहा था कि इस शेयर में चौहत्तर और नब्बे तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। नब्बे रुपए के टारगेट के साथ वो अभी स्टॉक को लेकर बरकरार हैं। वो कह रहे हैं कि नब्बे रुपए का टारगेट आ जाएगा। पहला टारगेट चौहत्तर रुपए का था, वो ऑलमोस्ट पूरा होता हुआ दिखा है। उनका मानना है कि जिनके पास ये शेयर है वो चौंसठ रुपए के स्टॉप लॉस के साथ होल्ड कर सकते हैं और जो फ्रेश खरीदारी करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। इनफैक्ट जब तीस जुलाई को हमने स्टॉक को कवर किया था तब उन्होंने मना किया था कि फ्रेश खरीदारी से बचना चाहिए, लेकिन आज स्टॉक ने बहत्तर रुपए का जो लेवल है वो काफ़ी ज़्यादा हाई वॉल्यूम्स के साथ पार किया है। एक नया फ्रेश ब्रेकआउट होता हुआ नजर आया है, जिस वजह से अब यहाँ पे फ्रेश खरीदारी भी की जा सकती है। टारगेट वही है नब्बे रुपए का जो पहले सुझाया गया था, चौहत्तर रुपए का जो टारगेट है वो ऑलमोस्ट पूरा होता हुआ नजर आया है। आपको ध्यान रखना है चौंसठ रुपए का लेवल, इस लेवल को आपको स्टॉप लॉस के तौर पे इस शेयर में जरूर रखना है, जो कि पहले आपको अट्ठावन रुपए का बताया गया था। अब ये लेवल जो है अट्ठावन रुपए का स्टॉप लॉस बढ़ाकर चौंसठ रुपए का कर दिया गया है। टारगेट वही है नब्बे रुपए का, जो तेजी है अभी भी बरकरार रह सकती है। आप चाहें तो सुजलॉन के स्टॉक में फ्रेश खरीदारी भी कर सकते हैं, ऐसा हमें अंशुल जैन जी ने बताया है। तो सुजलॉन के स्टॉक में दोबारा से लगने लगे हैं Upper Circuit, इसमें खरीदारी बढ़ती हुई नजर आ रही है। आप भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं क्योंकि शेयर नब्बे रुपए तक जाने की तैयारी करता हुआ नजर आ रहा है। तो बजिंग स्टॉक्स में Money9 का फोकस लगातार बरकरार है। सुजलॉन जैसे और भी स्टॉक्स आपके लिए कवर करते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।